नमस्ते फ्रेंड, अन्नपूर्णा किचन में आज आपका स्वागत है। आज मैं भिंडी इजी तरीके से काटने को बताऊंगी। क्या करना है फ्रेंड्स, ये देखिए भिंडी काटने में ना हमें बहुत आलस आता है। एक एक भिंडी इस तरीके से काटते हैं और इस तरीके से हम काटते हैं तो हमें बहुत परेशानी लगती है। कहीं कहीं तो बहुत ज़्यादा भिंडी हमें लेनी पड़ती है और हमें बहुत सब्जी बच्चों को ज़्यादा पसंद आती है तो हमें ज़्यादा मात्रा में भिंडी काटनी पड़ती है, जो हमें बहुत ही अजीब सा और बहुत सी दिक्कत सी लगती है। आपको इसके लिए क्या करना है, आगे पीछे के ना सारी भिंडियों के आप हिस्से निकाल दीजिए। ये देखिए, ये सारे हिस्से मैं आगे पीछे के ना सारी भिंडियों के निकाल दूंगी एक साथ। फिर उसके बाद ना आप एक साथ भिंडियों को काट सकते हैं। इससे क्या होगा ना कि ये देखिए आगे पीछे के मैंने हिस्से निकाल दिए। अब मैं इनको ना जल्दी से जल्दी काटती चली जाऊंगी। इस भिंडी को काटने में ना हमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा और बिना टेंशन बिना परेशानी के ये भिंडी आराम से जल्दी कट सकती हैं। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखिए इसी तरह मैं सारी भिंडियों को काट लूँगी फ्रेंड्स। अब दूसरी हैक्स है फ्रेंड्स मेरी पर्दों को लेकर है। क्या होता है कि दिवाली की सफाई चल रही है और ये देखिए छल्ले मेरे दिवाली की सफाई चल रही है और हमें पर्दे धोने पड़ते हैं। ये देखिए ये मेरे सारे पर्दे के छल्ले लगे पड़े हैं। ये मेरे धोने के बाद की वीडियो है फ्रेंड्स। इसके लिए मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताती हूँ। आपको क्या करना है ना, आप इनको छल्लों के ऊपर छल्ला रख के पर्दे को इस तरीके से फोल्ड कर लें। ये देखिए जैसा ये मैं वीडियो में आपको दिखा रही हूँ, सेम इसी तरीके से आपको ना पर्दे को फोल्ड करना है। और फोल्ड करने के बाद आप कोई भी रस्सी या कपड़ा या कोई धागा पड़ा हो ना, उससे आप इसको टाइट करके बांध लें। ये देखिए सारे छल्ले एक साथ आ गए हैं। अब मैं इनको ना टाइट करके बांध दूंगी और बांधने के बाद अब आप इसको ना वॉशिंग मशीन में धो सकते हैं। ना तो आपका कोई छल्ला निकलेगा, ना आपका पर्दा ख़राब होगा, ना कोई टेंशन, ना कोई परेशानी। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने बांध दिया। अब आप इसको ना वॉशिंग मशीन में धो लें। ये देखिए मेरे पर्दा कितना साफ़ और सुंदर लग रहा है और ना कोई मेरा छल्ला निकला और ना कोई पर्दा ख़राब हुआ। आप इसी तरीके से पर्दे धोएंगी तो आपके पर्दा ख़राब नहीं होगा। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। तीसरी हैक्स है फ्रेंड्स मेरी बोतल को लेके। इस तरीके की बोतल ना हमारे घर पर मिल ही जाती हैं। अब आप ऊपर से इसको काट लें और अंदर से कपड़े की सहायता से साफ़ कर लें। ऊपर वाले हिस्से में ना दो तीन चार पाँच से कट लगा लें इस तरीके से। जब ये कट लगा लें तब आपको क्या करना है, टमाटरों को धो लें। धोने के बाद आप इसको एक कपड़े की सहायता से पोंछ लें। सारे टमाटर मैंने ना इसी तरीके से पोंछ लिए हैं। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इन सारे टमाटरों को इस बोतल के अंदर डाल देना है।
ये देखिए, ये सारे टमाटर मैंने पोंछ लिया। अब इनको मैं बोतल के अंदर डाल दूँगी और ऊपर से ना इसका जो मैंने हिस्सा लिया था, ऊपर के हिस्से को इसमें लगा दूँगी और ढक्कन भी लगा दूँगी और इसको अब मैं बोतल को फ्रिज के अंदर रख दूँगी। ये टमाटर आपके कई दिनों तक सेफ़ रहेंगे, ख़राब भी नहीं होंगे। चौथी हैक्स है फ्रेंड्स मेरी झुमकों को लेकर है, या पार्टी वेयर झुमके हैं, या हम पार्टी में जा रहे हैं या शादी में जा रहे हैं, तो जल्दबाजी में क्या होता है कि पेच या तो हमारा खो जाता है या हमारा टूट जाता है। इसके लिए अब हमें परेशानी हो जाती है, तो हम कैसे पहन कर जाएं। आपको क्या करना है, जो बच्चों की मिटाने वाली रबड़ आती है ना, आप उसको ले लें और थोड़ा सा ऊपर का हिस्सा काट कर इस तरीके से आप इसमें लगा दें। काफ़ी बार ऐसा भी होता है फ्रेंड्स कि हमारे पेच ना टाइट होते हैं और हमें मतलब पेच कुंडल पहनने में ना बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। अगर यदि आप इस तरीके से इस रबड़ को लगाएंगे ना तो आपको पहनने में दिक्कत होगी और ना कोई परेशानी होगी। पांचवी हैक्स है फ्रेंड्स मेरी बोतल को लेकर है। छोटे मुंह की बोतल होती है ना, तो उसमें हमें पानी भरने में या डालने में हमें बहुत ही दिक्कत होती है और पानी भी हमारा इधर उधर गिरता रहता है, बोतल में नहीं जाता। इसके लिए आपको क्या करना है, ऊपर का एक हिस्सा बोतल का काट लें और इसके मुंह के ऊपर ही उसका मुंह रखकर आप इसमें पानी आराम से भर सकते हैं। ना तो आपका पानी कहीं गिरेगा और बिल्कुल इजी तरीके से बोतल के अंदर पानी आपका भर जाएगा। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।